हेलो, मैं जीपी दुबे आप लोगों को ITI icon channel में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को झारखंड सरकार के झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा अभियंत्रण संस्थानों के शैक्षणिक वर्ष 2021-22 में बीई या बीटेक पाठ्यक्रम अंतर्गत विभिन्न शाखाओं में नामांकन हेतु अंतिम राज्य मेधा सूची के आधार पर आयोजित की जाने वाली प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार के संबंधित अति महत्वपूर्ण सूचना के बारे में मैं बताने जा रहा हूं। अतः इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें। और जो अभी तक मेरे चैनल ITI icon को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो मेरे चैनल ITI icon को सब्सक्राइब कर लें ताकि जल्द से जल्द मेरे वीडियो को देख सकेंगे। तो देखिए, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग झारखंड सरकार के अधीन विभिन्न अभियंत्रण संस्थानों के बीई या बीटेक पाठ्यक्रम के अंतर्गत विभिन्न शाखाओं में अभ्यर्थियों के नामांकन हेतु अनुशंसा भेजने के निमित्त अंतिम राज्य मेधा सूची परिषद के website H T T P slash J C C B dot Jharkhand dot G O V dot in पर होम पेज में दिनांक चौदह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को जारी की जा चुकी है। परिषद द्वारा प्रकाशित विज्ञापन संख्या J C C B oblique twenty oblique twenty one dot four forty two दिनांक इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस के आलोक में प्रकाशित अंतिम राज्य मेधा सूची में सम्मिलित योग्य यानी एलिजिबल अभ्यर्थियों और संबंधित अभिभावकों और संबंधित संस्थानों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि अभियंत्रण पाठ्यक्रमों में नामांकन की अनुशंसा हेतु राज्य आयोजित प्रथम एवं द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार कार्यक्रम निम्नवत है। यानी जो झारखंड में इंजीनियरिंग की बीई या बीटेक डिग्री कोर्स की जो एडमिशन होने वाली है उसके फर्स्ट राउंड counselling और सेकंड राउंड counselling की तिथि ये निम्न अनुसार दिया गया है। देखिए, time schedule for first round and of online counselling for BE और बीटेक कोर्सेज, यानी बीटी, बीई और बीटेक कोर्सेज का ऑनलाइन counselling जो है फर्स्ट राउंड counselling का ये निम्न प्रकार दिया गया है। देखिए एक्टिविटी देखिए और ये डेट दिया हुआ है। पहला है starting date of online registration and choice filling for seat allotment, यानी ऑनलाइन counselling का, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का और चॉइस फिलिंग का और सीट अलॉटमेंट का जो डेट बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस है। Number two, last date of online registration and choice filling for seat allotment, last date दिया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का और चॉइस फिलिंग का सीट अलॉटमेंट का तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, यानी तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस दिया हुआ है। Seat allotment and downloading of provisional seat allotment letter, यानी सीट अलॉट अलॉटमेंट का डाउनलोडिंग और प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर निकालने का डेट दिया है 4 दिसंबर 2021 से 13 दिसंबर 2021 तक। Document verification and admission in the concern engineering institute, document verification का और एडमिशन का कंसर्न इंस्टीट्यूट में 4 दिसंबर 2021 से 13 दिसंबर 2021 तक दिया है। द्वारा संस्थान और संस्थानों तथा शाखा और शाखाओं को अपनी प्राथमिकता के अनुसार परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध online counselling for admission in engineering regular 2021 link पर क्लिक कर दिए गए दिशा निर्देशों का अनुसरण करते हुए विकल्पों को भरा जाना है। विकल्पों को भरने की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे सीटों के आवंटन हेतु अधिक से अधिक विकल्पों को भरें। अब साक्षात्कार शुल्क है। अभ्यर्थियों द्वारा साक्षात्कार शुल्क यानी counselling फी पेमेंट गेटवे के माध्यम से क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग या यूपीआई के द्वारा निम्न तालिका के अनुसार भुगतान किया जाना है, जो अप्रतिदेय यानी नॉन रिफंडेबल होगा। यानी counselling फीस पेमेंट गेटवे के माध्यम से आपको देना है। जनरल, ईडब्ल्यूएस, बीसी वन और बीसी टू कैटेगरी के लिए counselling फ़ी चार सौ रुपया है और एससी, एसटी और female candidate of all categories के लिए अढ़ाई सौ रुपया counselling फ़ीस है। सीट आवंटन हेतु आंशिक नामांकन शुल्क की राशि। अभ्यर्थियों को औपबंधिक सीट आवंटन पत्र अधभारित यानी डाउनलोड करने हेतु आंशिक नामांकन शुल्क रुपया एक हज़ार की राशि उपरोक्त कंडिका चार में वर्णित तरीका के ही अनुसार जमा करना अनिवार्य होगा। यदि अभ्यर्थी आवंटित संस्थान में नामांकन लेते हैं तथा अध्ययन जारी रखते हैं तो आंशिक नामांकन शुल्क की राशि शिक्षण शुल्क में समायोजन हेतु संबंधित संस्थान को उपलब्ध करा दी जाएगी, अन्यथा आंशिक नामांकन शुल्क की राशि परिषद द्वारा जब्त यानी सीज कर ली जाएगी। तो ये परीक्षा नियंत्रक का आदेश निर्गत किया गया है। तो ये वीडियो यहीं समाप्त कर रहे हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल ITI icon को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।